सादे से खाने में स्वाद का तड़का लगाएगी महाराष्ट्र की ये फेमस रेसिपी। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ महाराष्ट्र का फेमस thecha, जिसे आप मिनटों में बना सकते हैं। और यकीन मानिए, यदि आपने इसे एक बार बना के खा लिया तो आप दो की जगह चार रोटी खा जाएंगे। बहुत ही लाजवाब लगता है। इसे बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये कम तीखी वाली 100 ग्राम फ्रेश मिर्च ली है। आप तीखी वाली मिर्च भी ले सकते हैं, पर कम तीखी मिर्च लेने से होता है कि घर के सभी मेंबर्स इसे एंजॉय कर सकते हैं। और आप चाहें तो 50-50 भी यहाँ पर इसे कर सकते हैं कि 50 तीखी वाली, 50 कम तीखी वाली। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप कौन से सिटी से देख रहे हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमें बड़ी खुशी होती है जब आप अपनी सिटी का नाम हमारे साथ शेयर करते हैं और हम चाहते हैं कि अपने व्यूअर्स की सिटी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर रेसिपीज़ लेकर आएँ। तो इसे इस तरह से मैंने रफली चॉप कर लिया है और चॉप करने के बाद में हम यहाँ पर एक पैन गरम करेंगे और उसमें इस तरह से चॉप की हुई ये hari mirch डाल देंगे। अब हम साथ में डालेंगे 1/4 कप ये छिली हुई लहसुन और साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़े से करी पत्ते। ये फ्रेश करी पत्ते हैं। एक चम्मच आप यहाँ पे जीरा डालें, जीरा ज़रूर डालें, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच के करीब हम यहाँ पे तेल डाल देंगे और हम यहाँ पे लो फ्लेम पर इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि लहसुन और hari mirch पर ब्राउन मार्क्स नहीं आ जाते। हमें यहाँ पे इसे लो फ्लेम पर ही पकाना है। ऐसा करने से जो करी पत्ता है वह भी क्रिस्प हो जाएगा, जीरा सिक जाएगा और hari mirch और लहसुन बहुत ही अच्छा रोस्टिंग एक स्मोकी फ्लेवर यहाँ पे देंगे। हो सके तो आप यहाँ पे लोहे के तवे का यूज़ करें, उस पर बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट और एरोमेटिक हमारी ये रेसिपी बनकर आती है। तो आप देख रहे हैं धीरे धीरे हमारी सभी चीज़ों पे बहुत अच्छे ब्राउन मार्क्स आ रहे हैं। इस स्टेज पे आके हम यहाँ पे डाल देंगे 1/4 कप मूंगफली। मैं मूंगफली के छिलके इस तरह से हमेशा निकाल के रखती हूँ, उसका ऑलरेडी मैं वीडियो दे चुकी हूँ। और इस तरह से हम यहाँ पे इसमें नमक भी डाल देंगे। नमक हमें यहाँ पे इसी में डालना है और इस तरह से हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से हमारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसे ढक कर अच्छा सा सॉफ्ट होने देंगे। 3 से 4 मिनट के बाद में आप इसे हटा दीजिए और हमारी सभी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। आप अच्छे से देख सकते हैं कि कोई भी चीज़ में कच्चापन नहीं है, पर ये ओवर कुक भी नहीं है। बस हमें इसी तरह की ये चीज़ें यहाँ पे चाहिए होती हैं, ओवर कुक नहीं करना है। अब हम यहाँ पे फ्लेम को बंद कर देंगे और इस सभी चीज़ों को हम एक खरल में डालेंगे और इसे दरदरा सा कूट लेंगे। ध्यान रखें आपको यहाँ पे इसे मिक्सी में नहीं पीसना है। यदि आपके पास में इस तरह से खरल नहीं है तो आप किसी बर्तन में डाल के किसी हैवी ऑब्जेक्ट से इसे इस तरह से कूटिए तो आपकी बहुत ही बढ़िया ये thecha बनकर आता है। मैं यहाँ पे मेरा खरल छोटा है तो मैं इसे बैचेस में इसमें डालूंगी और इसे इस तरह से रफली कूट लूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं इसे एकदम फाइन नहीं पीस रही हूँ। लहसुन है, hari mirch है, करी पत्ता है, मूंगफली, सभी को हमें यहाँ पे दरदरा ही कूट लेना है। और जब हमने यहाँ पे नमक डाला था उस नमक से बहुत ही जल्दी से कुट भी जाता है। तो बैचेस में इस तरह से डालकर मैंने यहाँ पे इसे पूरे को कूट लिया है और बहुत ही अच्छे से एकदम परफेक्ट हमारा ये मिक्सचर बन चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया मिक्सचर बनकर आया है। आप यहाँ पे इसे इस स्टेज पर भी खा सकते हैं, लेकिन मैं आज इसमें एक और ऐसी चीज़ डालूँगी जिससे इसका स्वाद बढ़ जाएगा। तो आगे रेसिपी पूरी देखिए।
अब हमने यहाँ पे वापस एक पैन को गरम किया है, उसमें एक चम्मच तेल गरम कर लेंगे और तेल गरम करने के बाद में हम इसमें डालेंगे करीब एक चम्मच ये राई के दाने और इसे अच्छे से तड़का लेंगे। राई के दाने तड़क जाने के बाद में एक से डेढ़ आप यहाँ पे टमाटर डाल दीजिए और टमाटर को हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो करीब एक से डेढ़ मिनट में टमाटर हमारा अच्छे से पक जाता है। ये नेक्स्ट स्टेप आपका बिल्कुल ऑप्शनल है, पर यदि टमाटर डालेंगे तो बहुत ही अच्छा एक टैंगी टेस्ट आता है। मैंने देसी वाले टमाटर लिए हैं, टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब हम यहाँ पे तैयार मिक्सचर को डाल देंगे जो कि हमने कूटा था। तो इस तरह से मैं यहाँ पे इसे डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस अभी हमें यहाँ पे बहुत कुछ नहीं करना है, बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और बहुत ही अच्छा यहाँ पे इसका फ्लेवर आता है टमाटर से भी। और यदि आप टमाटर नहीं डालना चाहते आप तो फ्रेश लेमन का जूस भी डाल सकते हैं। अभी हमारा ये thecha बन के तैयार हो चुका है। गैस को बंद कर दीजिए। ढेर सारा इसमें फ्रेश धनिया डाल दीजिए। मुझे फ्रेश धनिया बहुत पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूँ। आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और तैयार है हमारा हमारा महाराष्ट्र का फेमस ये thecha, जिसे मैंने एकदम डिफरेंट स्टाइल में बनाने की कोशिश की है। आप इसे ज़रूर बनाएं, खाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.